बच्चों, आज हम कविता बात सीधी थी पर के अगले अंश की ओर बढ़ते हैं। आपने पहला भाग इसका कर लिया है, जिसमें आपने समझा कि बात सीधी थी पर बात जो भाषा के माध्यम से श्रोता तक पहुँचती है, उस बात को जब हम उसके लिए निर्धारित शब्दों में उलझ जाते हैं, तब अपनी बात, अपने भाव को, अपने अर्थ को सही प्रकार नहीं समझा पाते। उसी पर आधारित कुंवर नारायण जी की यह कविता, वह बताते हैं कि आखिरकार यहाँ आपने पढ़ा था, सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने की बजाय उसे बेतरह कसता चला गया। आपने यहाँ देखा ये पेंच है, मेरे पास भी एक ये पेंच है जिसमें चूड़ियाँ बनी हुई हैं और हम जब दीवार पे कील गाड़ मतलब जगह बनाते हैं, ड्रिल करते हैं, उसके बाद इस पेच को धीरे धीरे अंदर डालने लगते हैं। इस जो पेच है इसकी भी एक सीमा होती है, एक हद तक आके इसे रुकना होता है, जहाँ पर एक कसाव हो जाता है, एक पकड़ बन जाती है इसकी। उसके बाद इसको इसके निर्धारित खांचे में डालकर हम वहाँ पर रोक देते हैं। लेकिन जब हम इसके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करने लगते हैं तब इसकी चूड़ी मर जाती है और ये घूमने लगती है बेतरह तरीके से और इसका कोई वजूद नहीं रह जाता, कोई महत्व नहीं रह जाता। तो वही होता है जब हम बात के साथ अपनी भाषा क्या है, भाषा हमारे भावों को व्यक्त करने का एक माध्यम है, लेकिन इस माध्यम को हम जब बहुत जटिल बना देते हैं, जब उसमें अलंकारों का और बहुत अपना पांडित्य प्रदर्शन करने लगते हैं, तब हमारे बात का महत्व ख़त्म हो जाता है। हमें श्रोता के मानसिक स्तर, उसके बौद्धिक स्तर तक पहुंचकर अपनी बात को रखना चाहिए, जिसे वे सरल और सहज तरीके से समझ सके। जो हम कहना चाहते हैं वो बहुत बेहतरीन तरीके से उसे समझ आ सके। तो देखिए, लेकिन हम अपने एक तरह का एक करतब दिखा, जैसे नट होते हैं उस पर चलते हैं रस्सी पर, ऊंचाई पर रस्सी पर चलते हैं, उन्हें नीचे ताली और गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई पड़ती है, खुश होते रहते हैं लोग, तालियां बजाते हैं, तो वो अपने करतब को और अच्छे तरीके से दिखाते हैं। वैसे ही ये भी एक करतब है, जब हम अपनी शब्दों को ज़्यादा से ज़्यादा उलझाते चले जाते हैं तो जो तमाशबीन होते हैं, जो बौद्धिक हमें हमारा भला नहीं चाहते, सिर्फ हमारा मजाक बनाना चाहते हैं, वो तालियां बजाते हैं और उनकी शाबाशी तालियों के प्रभाव में आकर व्यक्ति अपने शब्दों के प्रयोग में, भाषा में उलझ कर रह जाता है, अपने अर्थ को, अपने भाव को श्रोता तक नहीं पहुँचा पाता। फिर क्या होता है? आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। ज़ोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा के भी बेकार घूमने लगी। चूड़ी क्या है? चूड़ी है भाव। भाषा का उस बात का भाव है, अर्थ है। जब उस अर्थ को सामने वाला श्रोता ग्रहण नहीं कर पाता तो वह चूड़ी मर जाती है, मतलब उसका अर्थहीन होकर सिर्फ मात्र वह शब्द रह जाते हैं, उसका कोई अर्थ नहीं रहता। अगर हम हिंदी भाषी हैं और हम हिंदी अंग्रेजी दो भाषाएँ समझ सकते हैं, लेकिन अगर हमारे सामने आके कोई कन्नड़, बंगाली या तेलुगु में बात करेगा तो और अपने बहुत ही बेहतरीन शब्दों का यदि वो प्रयोग भी कर रहा है तो हमारे लिए वो सब बेमानी है, क्योंकि हमें उसका ज्ञान नहीं है। उस बात की चूड़ी मर गई क्योंकि हमने उसके अर्थ को ग्रहण नहीं किया। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। जब व्यक्ति हार जाता है तब क्या करता है, जैसे कील होती है उसे जबरन ठोक दिया जाता है हथौड़े से, वैसे ही फिर जब इसकी चूड़ी मर जाती है इसे भी ठोक दिया जाता है दीवार में कि भाई किसी तरह से वो कस तो जाए। ऊपर से तो ठीक ठाक लगती है पर अंदर से ना तो उसमें कसाव है ना ताकत। कसाव ताकत अर्थात ना तो उसका अर्थ रह गया है ना महत्व रह गया है। व्यक्ति ने बोल दिया लेकिन सामने जब श्रोता उसका अर्थ नहीं ग्रहण कर पाया तो वो व्यर्थ हो जाती है। बात नहीं, जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पोंछते देख कर, देखिए आप बच्चा दिखाया है, बच्चे की तरह जो खेल रही थी, मुझे पसीना पोंछते देख कर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना नहीं सीखा? अर्थात क्या सहूलियत से जो सही शब्द थे, जो उसके लिए निर्धारित शब्द थे, सरल शब्द थे, जिसे आप जिसको समझाना चाहते हैं व्यक्ति समझ भी सकता था, उन शब्दों में यदि आप अपनी बात कह देते तो आपके शब्द भंडार में कोई कमी नहीं आ जाती। आप सरल सहज तरीके से अपनी बात को भी सामने वाले तक रख सकते थे। इससे क्या होता, ना तो आपकी बात की चूड़ी मरती, ना तो उसका कसाव ख़त्म होता, ना ताकत ख़त्म होती, वह बिल्कुल सही रहती। सामने वाला व्यक्ति जिस तक आप अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं वह समझ जाता। इसलिए ये कविता बहुत बेहतरीन है। ये हमें एक चीज़ सिखाती है कि जब हमें अपनी बात किसी के सामने रखनी है तो बात बहुत सरल सहज तरीके से रखें जिससे श्रोता सुनने वाला उसके अर्थ को ग्रहण कर सके। आपने कक्षा ग्यारहवीं में वही कविता वही पाठ आपको ज़्यादा बेहतर अच्छा लगा होगा, याद रहा होगा, जिसकी भाषा सरल सहज रही, जो थोड़े से वक्त क्लेश रहा उसे आप नहीं समझ पाए होंगे। तो यहाँ आपकी बात सीधी थी पर यह कविता समाप्त होती है। धन्यवाद।